Hello friends, welcome to my channel terrace gardening and joyful life. आज मैं आपको April-May के महीने में poinsettia plant, क्रिसमस प्लांट भी कहते हैं, इसका कैसे केयर लेते हैं। देखो ये पूरे जो ऊपर पिंक कलर के फ्लावर्स या पत्तियाँ जो भी आप कहते हो, सारे झुक गए हैं। तो क्या प्रिकॉशंस लेने हैं? पहला पॉइंट है, फ्लावर्स को कभी भी कैंची से मत काटो, वो खुद ही गिर जाएंगे, राइट। इसको काटोगे तो इन्फेक्शन का चांसेस है प्लांट को, क्योंकि बहुत जगह से काटने पड़ेंगे, बहुत सारी जगह से। तो मैंने ट्राई करके देखा है, मैंने एक पौधा लॉस भी कर दिया था ये कारण से। सारे मैंने फ्लावर्स अलग-अलग डालियों से काट दिए थे और सब में से वो वाइट कलर का मिल्की एक्सट्रूडेड निकला था। तो ऐसा मत करो, ऐसे पत, देखो फ्लावर्स गिरते जाएंगे, गिरने दो उसको। पॉइंट नंबर टू है, इसको रेगुलरली थोड़ा-थोड़ा वाटर दीजिए, क्योंकि बहुत गर्मी में इसको पानी चाहिए थोड़ा, तो मॉइस्ट रखिए। मैंने नॉर्मल मिट्टी में ही ग्रो किया है, जो मैं हमेशा लेता हूँ, मिट्टी, कोकोपीट, सैंड और वर्मी कंपोस्ट या कंपोस्ट, वही मिक्सचर में मैंने ग्रो किया है इक्वल पार्ट्स में। ये इसको पूरा छाव में रखिए, पूरा छाव, यानी धूप सुबह शायद दस मिनट पंद्रह मिनट आए तो ओके, बाकी नॉट मोर देन डेट। देखो मैं आपको दिखा रहा हूँ, गमला पूरा छाव में है, थोड़ा थोड़ा मॉर्निंग में धूप आता है दस पंद्रह मिनट, पूरा छाव में, लेकिन ब्राइट लाइट होनी चाहिए। बहुत पत्तियाँ ग्रो होगी इसकी अभी समर और मानसून में, लेकिन सारी ग्रीन पत्तियाँ होगी। फर्टिलाइज़र में आप जब सारे प्लांट्स को एन पी के दे रहे हो नाइनटीन नाइनटीन नाइनटीन, तो उसको वो आप आधा चम्मच एक लीटर में डाल के इसमें पचास एम एल डाल दीजिए हर पंद्रह दिन महीने में। तो इतनी केयर लोगे तो ये सारी पत्तियां निकलती जाएगी और मरेगा नहीं poinsettia. तो thank you friends for watching my video. Please subscribe my channel और लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए। Thank you friends.